अरे देखो फ्रेंड्स ये मिष्टी की बच्ची तो उपर चड़ रही है तो चलो दोस्तो अभी हम लोग इसे नीचे गिराते हैं तो चलो फ्रेंड्स अभी हम लोगे सीडी के उपर थोड़ा सा शहर डाल देते हैं तो देखो दोस्तो हमने यहाँ पर शहर डाल दिया है अरे नहीं यार यह इतनी सारी मदू मक्या कहां से आ गई अरे कोई बचाओ मुझे अले अभी तो मैं इच मिस्टी की बच्ची को काट के लऊंगी देखो मैंने काट लिया अरे नहीं यह क्या मेरी तो कमल टूट गई ओ नो यह सिटनी किसने गिरा दी अरे देखो आशो मैं कितने सारे लट्टू जलाने वाली हूँ आओ आओ तुम्हे भी तमाशा दिखाती हूँ अरे देखो फ्रेंड्स यह मिस्टी तो तमाशा दिखाने जा रही है अरे वायार ट्रेंड के अंदर सफर करने का तो अलग ही मजा है ओ नो इन दादी जी को क्या हो गया अरे तो चलो अभी मैं इने शोक लगा कर उठाने की कोशिश करती हूँ ओ नो इनका तो बजिया बन गया अरे नहीं फ्रेंड्स इसने तो गडबड कर दी ये लो ये दवाई इन दादी जी को खिला दो अरे वाबरता तुमने तो मेरी जान मचा ली अरे वायार उन दादी जी को तो होशा गया ओ नो ये यहाँ पर कचरा किसने गिरा दिया अरे तो चलो अभी मैं इसे जला देती हूँ अरे देखो फ्रेंड्स ये तो खुद ही जल गई अब हम लोगों को ही कुछ करना होगा अरे तो ये लो फटा फट से वेक्यूं क्लीनर पकड़ो और इसकी मदद से इसे साफ कर दो अरे वायार ये तो पूरा साफ हो गया तो चलो अभी आगे चलते हैं अरे नहीं ये क्या यहाँ पर तो एक मॉम है अब मैं क्या करूँ अरे तो चलो फ्रेंड्स हम लोग इसे एक लोकर के अंदर बंद कर देते हैं और देखो हमने सब को बचा लिया अले तो आप चबी लोगों का आज के इस कॉमपटिशन में छुआ थे अरे हाँ यार आज का कॉमपटिशन तो मैं ही जितने दूँगी अरे देखना आज का कॉमपटिशन में तुम्हें नई जितने दूँगी आज की विनर तो मैं ही बनूँगी अले तुम दोनों अपनी ललाई को बंद कलो तो अभी जल्दीचे बताओ ये तुमको जो इचकलीन पल दिखाई देला है ये क्या है अरे यार आखिर ये क्या हो सकता है मुझे तो लगता है ये एक बड़ा सा ओक्तोपस है अरे हाँ तो मेरा जवाब ओक्तोपस है अरे लेकिन मेरा जवाब तो केले का छिलका है ये एक केले का छिलका है अले तो चलो अभी हम लोग अंचल देखते हैं तो आज का अंचल है केले का छिलका अले नहीं ये क्या मैं तो हाल गई अरे और मैं तो जीत गई अरे नहीं फ्रेंड्स ये तो एक नंबर की बुद्धु है अब हम लोगों को ही इससे सही जवाब बताना होगा अरे तो सुनो अब की बार तुम जवाब देना इसका जवाब होगा केले का छिलका अरे हाई यार मैं अभी जवाब देती हूँ अरे इसका जवाब है केले का छिलका अरे लेकिन मुझे तो लगता है ये एक ओक्टोपस है अले तो चलो अभी हम लोग इसका चाही जवाब देखते हैं तो इसका चाही जवाब है केले का छिलका अरे वायार मैं तो जीत गई अरे ये क्या मैं तो हार गई ऐसा कैसे हो सकता है औरे कोई बात नहीं देखना आपकी बार तो मैं ही जीतूंगी अरे हाँ वो तो देखा जाएगा अले तो चलो अभी अगले क्योचन की तलब आते हैं तो जल्दी चे देखके बताओ आखिलिए क्या चीज है अरे यार ये तो बहुत अजीब दिखाई दे रहा है मुझे कुछ सोचना होगा अरे हाँ मेरे समझ में आ गया ये एक माइक्रोफोन है तो मेरा आज का जवाब है माइक्रोफोन अरे नहीं लेकिन मेरा जवाब तो है एक टोई सोलजर अरे तो चलो अभी हम लोग अपने चवाल के जवाब की ओल बलते हैं और इसका जवाब है एक टोई सोलजर अरे वायार अपकी बार तो मैं जीत गई अरे नहीं यार ये क्या मेहार कैसे गई अरे वुद्धू जल्दी से अपना जवाब बदल दो अरे यार मेरा जवाब है टोई सोलजर अरे मुझे जहां तेक लगता है ये एक आईस क्रीम है तो मेरा जवाब है आईस क्रीम अले तो चलो अभी हम लोग इच के जवाब की ओल बलते हैं और इच का जवाब है तो इच ओल जल अरे वाई यार मैं तो जीत गई अरे नहीं यार मैं हार कैसे सकती हूँ अरे हाँ तो मेरा जवाब है प्रोटेक्टर अरे लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है ये एक वोटरमेलन है तो मेरा आज का जवाब है वोटरमेलन अले तो चलो अभी देखते हैं आज का बिनल कौन है और इच वाल का जवाब है एक प्रोटेक्टर अले भायाल मैं तो आज की पिजल बन गई अरे नहीं मैं हार कैसे गई अले देखो यहाँ पल तो यह फ्लोवल काफी ज़्यादा उदाच है तो चलो अभी हम लोग इसको हैपी कलते है अले लेकिन अभी मैं एचा क्या कलूँ जिच्छे की यह हैपी हो जाए तो चलो अभी मैं फटा पच्छे इस बादल को चाप कल देता हूँ अले बाद देखो तो मैंने इस बादल को चाप कल दिया और अभी तो यह बलब पिगल चुकी है और हमाला फ्लोवल हैपी हो चुका है अले तो चलो अभी हम लोग आगे बलते है तो अभी इस चोल के बच्चे को हम लोगों को यहांचे छोना धुन के देना होगा अले तो चलो अभी हम लोग इस पहले वाले गेत को छाप कल देते हैं क्या पता हमको छोना मिल जाए अले बाद देखो हमको तो छोना मिल गया आओ इतना सारा सोना मुझे तो मज़ा ही आ गया अले देखो फ्लेंच ये चोल तो काफी ज़्यादा हैप्पी हो चुका है तो चलो अभी हम लोग आगे बलते हैं अले याल ये तो अला दिन का चिलाग लगला है तो चलो अभी हम लोग इचे छाप कलते हैं अले बा देखो हमने इसको छाप कल दिया लेकिन ये क्या देखो यहाँ चे तो जिन भी बहला गया औरे बोलो मेरे आका मेरे लिए आपका क्या हुकम है अले नहीं याल अभी हमको तुमसे कुछ भी नहीं चाहिए अले दोस्तो देखो ये जानबल यहां पल क्या धुंदला है तो चलो अभी हम लोग देखते हैं अले बापले इसने तो इचके अंदल पैचा चुपा के लखा है अरे यार तुमने तो मेरे को पकड़ लिया अले हाँ बुद्धु कहीं के हमने तेल को पकड़ लिया अले बापले ये क्या ये तो एक लोग स्टार निकला अरे नहीं यार तुमने तो मेरे को पकड़ लिया मैं तो एक लोग स्टार हूँ अले बायाल दोस्तो आखिल काल हमने पता लगा लिया आखिल ये कौन है तो चलो अभी हम लोग आगे चलते हैं अले तो चलो अभी हम लोग थोला चा दिमाग लगाते हैं तो दोस्तो अभी मैं इसको याँचे छाप कल देता हूँ देखो अभी तो ये बच्चा एक अंतलिक शियातली बन चुका है और ये का मेट्टो एक अंतलिक शियातली बन चुका हूँ अले बा मेरा चपना तो चच हो गया अले वायाल दोस्तों हमने तो इसका चपना चच कल दिया तो चलो अभी हम लोग आगे चलते हैं तो चलो दोस्तों अभी ये आदमी यहाँ पर छेल पी लेना चाहता है और मेले पाच एक बहुत गजब का आइडिया है तो चलो अभी मैं फता पच्चे इसके हतोले को चाप कल देता हूँ अले याल लेकिन मेला इलेजल कहा पल गया अले बा मुझे तो मिल गया और मैंने इसको चाप भी कल दिया आओ आखिरकार मैंने सेल्फी लेही ली अले याल दोस्तो चलो अभी हम लोग आगे चलते हैं अले याल ये क्या ये आदमी कौनची गाली चलाला है तो चलो अभी हम लोग देखते हैं अले तो चलो फ्रेंच अभी हम लोग इसको छाप कल देते हैं और देखो फ्रेंड्स ये आदमी तो अलादीन से विश मांग रहा है तो हम इसको खजाना दे देते हैं और देखो दोस्तो अभी ये आदमी खजाने के नीचे दब के मर गया अरे तो चलो दोस्तो अभी हम लोग इसकी आत्मा को पकड़ लेते हैं अरे वा तो देखो दोस्तो हमने हमारी आज की पहली आत्मा पकड़ ली तो दोस्तो अभी हम लोगों को इस डांसर के बच्चे को मालना होगा अरे तो फ्रेंड्स अभी हम लोगे काम करते हैं यहाँ पर पानी गिरा देते हैं और देखो दोस्तो अभी तो यह आदमी मर चुका है तो चलो फ्रेंड्स अभी हम लोग इसके आत्मा को भी पकड़ लेते हैं तो दोस्तो हमने अब तक दो आत्मा पकड़ ली तो चलो अभी आगे चलते हैं अरे दिखो फ्रेंट्स यह लड़का तो यहाँ पर स्टन्ट कर रहा है तो अभी हम लोग इसके सिर्खे उपर इस वाले गोसले को रख देते हैं अरे देखो फ्रेंड्स यहाँ पर तो चेडिया आ चुकी है और अभी यह लड़का नीचे गिल चुका है तो दोस्तो अभी यह लड़का मर भी चुका है तो चलो फ्रेंड्स अभी हम लोग इसके आत्मा को पकड़ लिया और इसी के साथ हमारा आज का पहला लेवल हीन पर डाल देते हैं अरे तो देखो फ्रेंड्स यहाँ पर तो सोट सर्किट हो गया और अभी यह आदमी तो मर चुका है तो चलो दोस्तो अभी हम लोग इसके आत्मा को पकड़ लिया तो चलो अभी आगे बढ़ते हैं तो देखो दोस्तों अभी हमें इस आदमी को मारना अरे तो चलो फ्रेंट्स अभी हम लोग इसे ये वाला बर्गर खिला देते हैं और देखो दोस्तो अभी इसने तो बर्गर खा लिया है और इसका पेट भी भर चुका है तो देखो दोस्तो अभी इसे सर्दी लग रही है तो अभी हम लोग इसे आग जलाने के लिए लाइटर दे देते हैं और ये देखो दोस्तो इसने तो आग जला भी ली और देखो दोस्तो अभी तो यहाँ पर बरफ पिगल गई और ये आदमी मर चुका है तो चलो दोस्तो अभी हम लोग फटा फट से इसकी आत्मा को भी पकड़ लेते हैं और फ्रेंड्स इसी के साथ ही हमने हमारी आज की दूसरी आत्मा पकड़ ली तो चलो दोस्तो अभी हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं अरे तो देखो दोस्तो ये लड़की अभी फ्रीजर की और जा रही है तो दोस्तो अभी हम लोगों को इसे मार ना होगा तो फ्रेंड्स अभी मैं इस पंके को ओन कर देता हूँ और देखो दोस्तो अभी तो ये दरवाजा बंध हो चुका है और ये क्या दोस्तो ये लड़की भी अंदर बंध हो चुकी है और देखो फ्रेंड्स अभी तो इसकी कुलफी जम गई और ये मर भी चुकी है तो चलो दोस्तो अभी हम लोग हमारी आखरी आत्मा को भी पकड़ लेते हैं अरे वा फ्रेंट्स और इसी के साथ ही हमारा दूसरा लेवल भी कम्पलीट हो गया